हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सबका अपने सी एच किचन recipe में। तो आज मैं बनाऊंगी आलू और सूजी का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो आप लोग को बना करके दिखाती हूँ, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो चलिए बनाते हैं इसे। यहाँ पे हमने कढ़ाई ले लिया है, इसमें दो कप हम पानी डाल देंगे। पानी को हम थोड़ा सा गुनगुना करेंगे और फिर इसमें हम थोड़ा सा नमक ले लेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही रखिए। और एक कप हमने सूजी लिया है, दो कप पानी डाला है, एक कप सूजी लिया है हमने। थोड़ा थोड़ा सूजी को डाल करके हम मिला लेंगे इसमें ताकि लम्स ना बने। तो देख सकते हैं आप लोग, मैं थोड़ा थोड़ा डाल करके और मिला ली हूँ। बस दो से तीन मिनट के अंदर में एक अच्छा सा ये डो बन करके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए डो हमारा बन चुका है। हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। यहाँ पे हमने पाँच छः आलू ले लिया मीडियम साइज़ का, एक बारीक कटी हुई प्याज, टमाटर, हरा धनिया, हरा मिर्च काट लिया हमने। नमक ले लेंगे और यहाँ पे हमने चाट मसाला डाल दिया है। थोड़ा सा हमने तेल डाला है। इसको हम मिला लेंगे अच्छे से हाथों से। और यहाँ पे देखिए ये हमारा डो लग चुका है। तो हम ऐसे हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और ऐसे इसको पूड़ी के जैसे बना लेंगे और इसमें हम मसाले को डालेंगे। ऐसे बंद कर देना है। तो ऐसे ही हम सारा बना लेंगे। बस ऐसे ही बना लेना है। तो हम ऐसे ही सारे बना लिए हैं। देखिए आप लोग, ये देखिए तेल यहाँ पे गरम हो चुका है हमारा। हम इसमें डाल करके फ्राई कर लेंगे। इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे हमने रखा है। बहुत ही एक अच्छा कलर दे करके फ्राई करना है, जलाना नहीं है। देख सकते हैं आप लोग। तो हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। बच्चे और बड़े सबको पसंद आएगा। शाम को जब भी छोटी मोटी भूख लगे आप इसे बना सकते हैं, बिना झंझट का ये तैयार होगा। ये देखिए, तो आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है हमारी कि हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thank you.